बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to YouTube channel Hamis world recipes. आज हम बनाने जा रहे हैं एक और मज़ेदार सी रेसिपी, ये है Prawns Kofta. हमेशा की तरह ये रेसिपी भी बहुत ही आसान और मज़ेदार बनने वाली है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं सवा तीन सौ ग्राम जितने प्रॉन्स, जिसे हम आम ज़बान में झींगे कहते हैं। तो इसे अच्छी तरह से आपको साफ़ कर लेने हैं, धो लेने हैं और नितार लेने हैं। और इसी के साथ हमने यहाँ पर इस ग्राइंडर जग में ली है दो ब्रेड्स और साथ ही मैंने ली है तीन से चार सूखी वाली कश्मीरी लाल मिर्चें। दोनों चीज़ों को हम पहले पीस लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसका पाउडर बना लिया है। ये देखिए इस तरह से ये बिल्कुल बारीक हमें पीस लेना है और इसे भी हम इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये बन गए हमारे होममेड ब्रेड क्रम्स। आपको बाज़ार से महंगे वाले ब्रेड क्रम्स ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पे भी इसी तरह से ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं और नॉर्मली ये कबाब में बाइंडिंग के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। इसी सेम जार में हमने झींगे ऐड कर लिए हैं। इसे हमें बहुत ही बारीक बग़ैर पानी डाले पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये स्टिकी सा बन चुका है, बहुत ही अच्छे से हमने इसे पीस लिया है। तो इसे भी हम इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और एक तरीका ये भी है कि आप इसमें थोड़ी सी बाइट चाहते हैं तो आप थोड़े झींगे इसमें काट कर भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे सेम जार के अंदर ऐड करते हैं बिरस्ता। ये मैंने 80 ग्राम जितना बिरस्ता लिया है। फ्राई करने के बाद मैंने इसका वज़न बताया है। तो इसे भी हम इसमें बारीक पीस लेते हैं और इसे भी हम शामिल कर लेते हैं हमारे प्रॉन्स के साथ। दोनों चीज़ें हमने अलग-अलग इसलिए पीसी हैं ताकि अच्छी तरह से पिस जाए। और यहाँ पर हमने दो प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के। इन प्याज को हमें हैंड ग्रेटर में अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना है और हल्का हल्का सा इसका पानी निचोड़ लेना है, बिल्कुल ही ड्राई नहीं कर लेना है। और इसे फिर हमें इसमें शामिल कर लेना है। आठ से दस लहसुन की कलियाँ और छः से सात हरी मिर्चों को मैंने क्रश कर लिया है। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे सेंधा नमक और हाफ़ टेबल स्पून जितना ज़ीरा पाउडर। और यहाँ पर मैं एक टीस्पून जितनी काली मिर्चें क्रश कर रही हूँ, तो इसे भी हम इसी में ऐड कर लेते हैं। काली मिर्चें जो हैं इसका टेस्ट तभी अच्छा लगता है जब ये फ्रेशली पिसी जाए। तो इसे हमेशा ही जब भी आप यूज़ करें ताज़ी पीस कर यूज़ करें। तो अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, बहुत ही अच्छे से हाथों से ही मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ।
झींगे जो है इसको पिसने के बाद इसका टेक्सचर जो है ये काफ़ी मुख्तलिफ़ होता है चिकन और मटन के मुकाबले में। ये काफ़ी स्टिकी से हो जाते हैं। तो अगर आप डालना चाहें इसमें ब्रेड क्रम्स तो डाल सकते हैं, वरना अगर आपके कबाब अच्छे से बन जाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक से दो टेबल स्पून हम इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड कर लेंगे और इससे हमें बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये मिक्स हो चुका है। अब हम हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और जिस भी साइज़ के आपको ये कोफ्ते बनाने हो उस तरह से आप इसे इस तरह से करते हुए इसे शेप दे दें। बहुत ज़्यादा बड़ी साइज़ के हम कोफ्ते नहीं बनाएंगे, हम थोड़े मीडियम साइज़ के बनाएंगे और इसे हम इस तरह से एक एक करते हुए डालते जाएंगे और इसे हमें शैलो फ्राई कर लेना है। तो जब तक हमारे कोफ्ते फ्राई हो रहे हैं आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram पर Hawis world recipes पर, ताकि आने वाली सारी रेसिपीज़ की अपडेट्स आपको मिलती रहे और आप मुझे अपने फीडबैक्स भी वहाँ पर दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमने फ्राइंग पैन में कोफ्ते डाल दिए हैं। इसे हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। जब ये एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आपको इसे पलट लेना है और दूसरी तरफ से भी आपको इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। अच्छा, इन कोफ्तों के अंदर आप अगर धनिया डालना चाहें तो डाल सकते हैं और हरा प्याज भी अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, बिल्कुल बारीक काट कर। और यहाँ पर हमारे कोफ्ते जो हैं ये फ्राई हो चुके हैं, तो इससे हमें निकाल लेना है। और जब हम इसे सर्व करेंगे तो हम ऊपर से ये जो फ्राई किया हुआ फ्लेवरफुल ऑयल है ये भी इसी में डाल देंगे, इसे ज़ाया नहीं करेंगे। और इसे हम गार्निश कर लेते हैं हरे धनिए के साथ और बिल्कुल गर्मा गर्म हमें इसे सर्व कर लेना है। इसे हम सर्व करेंगे घर की बनी हुई रोटियों के साथ और आप इसे दही और धनिया वाले रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है और इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। Jazakallah Khaira.